पूपर दूपर नुपर अपिए पूपर आपके लिए लेके आरहू रिजने की क्लास, आज ये क्लास सम्मर पांच भी होगी, ये क्लास 5 है रिजने की ओके फॉस्ट हम लोग पाच्वी क्लास कर रहा हैं डिजनी में और हम लोग पढ़ रहें कोडिन डिपे और इस कोडिन डिकोडिन चैक्तर में हम लोग आज पढ़ने वाले हैं लेटर टू नमबर लेटर टू नमबर आज हम लोग इसमें पढ़ेंगे लेटर टू नमबर और इससे समंद्ध जितने सारे कोशन बनते हैं आज हम आज आपको करवाने बाते हैं तो हम लोग चार क्लास कर लिए हैं कोडिन डिकोडिन की और जिसमें हम लोग किये हैं लेटर टू लेटर, चार क्लास तक हम लोग किये हैं, लेटर टू लेटर, चार क्लास, पहली क्लास, दूसरी क्लास, त्रिस्टी क्लास और चौधी क्लास, तो आज हम लोग की, आज पांच भी क्लास है, और इस पांच भी क्लास में, कोडिंग डिकोडिंग चैप्टर से हम लो आप देखेंगे जैसे पहला कोश्यन है यदि किसी शांगेती भाषा में कैट को लिखा जाता है 31 तो उसी शांगेती भाषा में होर्स को कैसे लिखा जाएगा हो आर एस इ को हम कैसे लिखेंगे बिल्कुल सिंपल कोश्यन है यदि किसी शांगेती भाषा में कैट को 380 कैट को 3120 लिखा जाए तो हॉर्स को कैसे लिखा जाएगा तो बिल्कुल सिंपल है यहाँ पे 3 का कोट C होगा A का कोट कितना होता है एक कोट एक होता है आपका और T का कोट कितना होता है 20 बिल्कुल सिंपल सी बात है सेम वही चीज़ लिख दिया गया है यहाँ पे आपको क्या गरना है, H कमान यहाँ पर 8 लिखेंगे, O कमान कितना लिखेंगे, आप 15 लिखेंगे, और R कमान 18 लिखेंगे, S कमान 19 लिखेंगे, और E कमान आप 5 लिखेंगे, तो आपका कितना हो जाए गए हाँ पर 8, 15, 18, 19 और 5, यह आपका बन जाएगा code, ओके, यह हमारा answer प्लीज गर चैनल पर पह्लिवारा है हो तो चैनल को जरूर साथ कीजिएगा वीडियो लाइक कीजिएगा और अपने सभी साथियों में वीडियो स्टैप भी कीजिएगा अगला है जैसे मैं लिखू हूँ यदि किसी सांगेती भाषा में रेट को 49 लिखा जाए तो शी सांगेती भाषा में डॉग को क्या लिखा जाएगा डॉग को क्या दिखा जाएगा आपको मैंने बताया है कि आप किया क्या गरें कि जो आपके लेटर हैं उनके कोड किया गरो फिर जिसे आर का कितना होगा आर का वही 18 हो जाता है एक का कितना होगा एक हो जाएगा और टी का कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा ठीक है यह 9 है आपका फिर उसके बाद 1 और 2 कितना होगा 3 तो कितना होगा 39 यहां पर 39 लिखा उसी तरह से आप क्या करोगे D का कोड़ आपको पता होगा 4 O का कोड़ कितना होगा आपका 15 और G का जो कोड़ होता है वो कितना होता है साथ आप इनको जोड़ लेगे और जोड़ें के बाद क्या आपको मिलेगा 549 और 966 हाशिरे एक एक कितना होगा तो टोटल कितना होगा 26 26 26 is right answer आपका यह आपका सही answer होगा कितना 26 आपका सही answer होगा तो clear समस्में आया ना सभी को चलिए यह तो आपका question 2 होगया यह second question था चलिए आप अगला कराते है question number 3 question 3 question 3 question थीस्ता है कि यदि किशी शांगेती खाशा में rat को r a t rat को 92 सरस्ट लिखा जाए और dog को उसी सांगेती खाशा में dog को हम कैसे लिखेंगे dog को कैसे लिखा जाएगा dog को कैसे लिखेंगे अगला locomotion यदि किसी सांगेती खाशा में rat को 12 लिखा जाता है कि नो फिर o को आप कैसे लिखेंगे रू अललग अलग है रूल अलग अलग है लेटर तो सेम है यहाँ पे भी रैट लिखा है यहाँ पे डॉग लिखा है यहाँ पे भी रैट डॉग लिखा है लेकिन वैलू अलग अलग है रूल अलग अलग है और मान हुए कि जैसे लिखा तो कोई इफैक्ट नहीं पड़ता है हमें नियम समझने है आताको किस्से मतलब है किबल और केवल वीडियो से मतलब है जो हैं आपको मिल सके हैं ठीक है चलिए, इतना तो तोड़ा को त्यार करें शर्त के वाप लोग, चलो, अब देखो यहां पर, R का कितना होगा, 18, A का कितना होगा, 1, और T का मान कितना होता है, 20, इतना मैंने आपको कराया रखा है, ठीक है, अब आप देखो, यह मैंने आपको बताया था, आपोजिट, किशी D का कितना होता है, W, ऐसे मैंने आपको होताया था, ठीक है, L का जैसे होगा, L का O होगा, V का कितना होगा, E हो, यह चीज़ मैंने आपको होताया था, यह आपर जैसे किसी का आपोजिट निकला था, जैसे A है, A का एक मान होता है, जैसे मुझे A का आपोजिट लीगे, तो A एक का अपोजिट आपको याद है कि हमाँ 26 का माँ जड होता है लेकिन पता वैसे पाहंगी कि 27 में आप एक को माइनस कर दीजिए तो कितना आएगा 26 आदेगा और 26 की वैलू जो होती हो जड के बरावर होती है तो किसी भी अक्षर के किसी भी लेटर के अपोजिट मान गयाद करना हो तो फिर आप ये पॉइंट आप चाहें नोट कर लो कि मुझे एक बार 27 से घटा कर 27 से घटा कर लिगना होता है ठीक है किसी भी अक्षर के अपोजिट अक्षर याद करने हो किसी भी अक्षर के अपोजिट अक्षर याद करने हो तो उस अक्षर के कोड को 27 से एक बा कि R है आपका, R का मान 18 होता है, मुझे R का अपोजिट चाहिए, तो फिल्कुल सिंपल बात है, कि मैं 27 से यह दी 18 हूँ, हठालू, तो फिल कितना है था, 9, तो आप सीरिस ही दे रहे, रो यहाँ पर R की वैलू कितना लिकाविया, 9 पूट हुआ है, फिर उसकी बाद अगर मैं एक ही बात करूं, एक वैलू कितना होगी, अपोजिट 26, फिर उसकी बाद T की बात करूं, T की वैलू कितना होगी है, 20, और मैं इसको बाद 27 से माइनस करूं, 27 से माइनस करूं गोए 20 को, तो 7 आएगा, 7 यहाँ पर दे रखा है, तो इसका मतब क्या हुआ, इसका मतब यह उस लेटर के अपोजिट लेटर के वैलू को लिखा गया है, अपोजिट लेटर के वैलू को पुट किया गया है, तो उसी तरह से सेमी सच्वेशन, आपके क्या होगी, डॉक के साथ होगी, उस वही कंडिशन, वही रूल हम किसके साथ लागू करेंगे, डॉक के साथ ही वह क्योंकि मुझे अपोजिट लिखना है 27 से चालब को मैं घढ़ाऊंगा तो 23 आएगा और 23 की वैलू कित्ता होती है वही डबलू होता है उससे कोई मतलब है नहीं मुझे तशंध्या से मतलब है फिर उसके बाद मैं 15 घटा हूँ 27 से तो फिर कितना आएगा आपका 12 आएगा य यह आपका राइट एंसर है आपका यह राइट एंसर है 23 बारवीस अलब करेक्ट एंसर है ओके चलिए अगला देहिए रैट को 12 लिखा जाए तो डॉगों को हम कैसे लिखेंगे आपको पता है कि आर कमान ठारा एक कमान एक और टी कमान 20 ओके आएदे अब दिखो आप अगर मैं इसको एक धन आठ लिखो तो वैलो किसके बरावर नौ की यह आपका सिंगल एक ही रहेगा और इसको अगर मैं एड करूं तो फिर यह वैलो किसके बरावर दो अब देखो आठ एक नो यह हो गया 9 एक 10 और 10 तो बारा मतलब सभी अक्षरों को मैं अगर जोड़ अगर जोड़ लें लिए चार दन एक धन पांच धन शाथ तो बरावर किता हो ज़गा चार एक पांच पांच और दस साथ 17 ओके तो आपका जो राइट एंसर बनेगा आपका राइट एंसर किता हो ज़गा सब्सक्राइब उमीद करता हूं कि आपको समझ में आ रहा है तो अगर देखेंगे और समझ में आरा तो वीडियो सेर करते लिए अपने सलीशातियों में ठीक है कोड़ी कोड़ी के बाद आपके लिए मैं अच्छा चैप्टर लेकर आऊँगा कलेंडर या फिर घड़ी या फिर डाइस या फिर और सारे जो चैप्टर आप कमेंड करके बत अगला फूशन है आपका इसको मैं मिटा दूं पुरा से ओके तो सभी शाक्यों में आप अपने दोस्तों में सेरभी करते रहें और प्लेस चैनल ज्यादा से ज्यादा आप सब्सक्राइब करवा सकते हो ठीक कुछ लगना तो है ना इसमें इतना तो प्यार दिखाई सकते ह चली देखेंगे जिस तरश मैं रैट को लिख रहा हूं यदि मैं रैट को लिख रहा हूं 360 तो फिर उसी शांगेती भाशा में तो डॉग को मैं कैसे लिखूंगा एक्जामपल से मैं रूल अलग है बाबू रूल अलग है रेट की यहां पे वैलू लिखा है आरेटी का मतल लिखा है 306 तो डॉग का मतलब क्या होगा जिस एकॉर्डिंग मैं इस चीज को लिखा हूं उसी की तरह उसी कोड में उसी नियम के अनुशार मैं डॉग को कैसे लिखूंगा यह चीज आपको बताना है ओके मैं इक कोशन और पूट कर देरों तब तक आप इसको देश के र प्रप देखो धन से आपके सामने दो कोशन हैं मैंने दो कुर्षन दे रखा है आपको ठीक है रच को 350 लिखा जाता है डॉग को हम कितना लिखेगे अगला है अगला कुर्षे रेट को मैं 1 बचे 2 लिखूं तो हॉर्स को मैं कितना लिखूंगा चलिए 18 और यह 1 और इसका मान होता है आपका 20 अब 18 कम 18 और 18 गुना 20 पे गराओगे 18 गुना 20 पे आप कराओगे तो सुन में हो जाएगा और 18 गुना 36 इसका मतलब क्या हुआ है कि लेटर की जो मान है लेटर की जो कोड है उनका आपस में क्या हो गुना हुआ है आपस में गुना तरके सिध्य वैलू पूट कर दी गए ओके उसी तरह से आप यहां पे भी काम करेंगे D कमान 4, O कमान 15 और G कमान 7 अब आप क्या करोगे आप से और 4 गुना 15 गुना 7 ए यहां पर आपको समय नहीं आ रहा है है यहां पर मैं आपको बता दूं साथ साथ मने एक बात आपको बता रहा कि जो अंग्रेशी अलफावेट हैं उनके क्रमाम का आप याद कर लिए क्रमाम क्याद हो जाएगा तो सारा सारा काम हो जाएगा पूरा अक्षरों के कोड पर डिवेट है तो आप यहां पर देखेंगे यहां पर अगर हम इसको गुणा करा हूँ तो 15 को 60 और 60 को गुणा 7 पर 6.42 420 यहां पर वैलू कितना जाएगी 420 कितना जागा 420 आपका राइट एंसर बनेगा और यह आपका सही एंसर होगा क्लियर अब आप यहां पर आ लिए एक आपका क्या है श्वर है और आर और टी यह आपके क्या है वेंजन है कांस्टेंट है एक आपका क्या है श्वर है वाविल है इसका मतलब क्या हुआ श्वर बटे वेंजन श्वर बटे वेंजन श्वर बटे वेंजन श्वर बटे वें एंच और किकर तो अंच पे सवर्ड और हर पे बेंजन यहां पे शलोग की fund इसलिए one उपर लिखा गया और बेंजन constant की value कितनी है तो है इसलिए two लिखा गया यहाँ पे आप देख लेंगे जो वावेल हैं आपके कित्य हैं60 तो पांच में से यहां पे दो हैं और यहां पे एक दो तीन क्या है आपके कॉंस्टनेंट तो आपका जो करेक्ट एंसल बनेगा वो क्या है तो अपॉं थ्री दो बटे तीन आपका राइट एंसल होगा तो प्लीज वीडियो को सैयर करें और जाद सज्टन आसल दो बटे निए और लेखे लेखे लिए प्रीफिलbür precede की नना सियर न उपर है तो राइंसल बंड़ है आपके लिए काफी अच्छा वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए तो बहुत गजब का है आप जरूर उसको देखेगा कल साम तक अफलोड कर दूँगा वीडियो ओके चलिए आगे लेखेंगे नेश कोशन देखेंगे और आपको अंसर भी बताना है जादा से जादा आप करवा देंगे संस्क्राइब जादा से जादा भोशा देंगे तो स्टार्ट करवा दूँगा मैं आपकी लाइब क्लास क्योंकि लाइब क्लास के लिए अभी हम लोग मतलब उसकी योग नहीं हुए सब्सक्राइबर अभी हम लोग के कम हैं आप लोग प्यार कम दिखा पारे हो और जितने भी लोग हो बहुत प्यार दिए आप लोग ठीक है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप प्लीज सेयर करें और सब्सक्राइब ने किये हैं चैनल को तो प्लीज सब्सक्राइब करें और व कोशिश करूँगा वो चीश उधाने में आप तक पहुँचाने में ओके चलिए नेक्स्ट वोशन देखेंगे अगला रेट आर ए टी रेट को लिखा रहाता है चौधा एक सो शुला और उशी तरह चे हम होर्स को ऐसे लिखेंगे होर्स को मैं कैसे लिखा हूंगा बड़ा सिम्पल पोशन है इसमें अच्छा है मैं बता रहा हूं आपको इसमें हम कोड़ पे नहीं जाएने जैसे देखो सब्बोस अठारा यह है आपका एक है और यह बिखेंगे आप यह और यहां पर 18 मेंसे में चार घटा दू तो 14 मेंसे चार घटा और 20 मेंसे चार घटा इसे क्या उबकी शोर को सवर की तरह लिख दिया गया सीधे सीधे और जो वेंगें है उसमें से चार घटा भी लिख दिया गया है तो यहां पर 8, 15, 18, 19 और यह 5 तो यहां पर x से 8 से 4 जाएं वहीं चार और 4 कमान कितना आएगा बी होता है चार हो गया और यहां पर 15 को 15 हम 5 सीरी सीधे मिदेत है 1 आपका एंसर है एक आपका यह बन दाए Ground ऐसे मैं लिखाओ responsive A B एक answer आपकर यह बनेगा एक answer आपकर यह बनेगा अगला answer क्या बनेगा A, V, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, H, T, U, V, W, X, Y और यह जोड़े अब दिखेंगे जितने शोन हैं आपनों को छोड़ के गिरिए यह आपकर दिखो यह अब आप यह उस काउन करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, शार, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा आपकर दिखो, चोड़ावे नमबर पे आया है स्वर है पहले नमबर पे है फिर उसके बाद 16 नमबर पे दिखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, शार, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा, पंदरा, तेरा, चोड़ा, पंदरा, सोड़ा, नमबर पे टी है है की नहीं इसका मतलब फिर सिखो स्वर् के स्थान से काउट किया गया और वेंज़ल को वेंजर के स्थान से काउट किया इस तरह से हम इसके लिए भी काउंट कर लेंगे तियए एक दो, तीन, चार, पांच, छे, दो चे वाले पर यह दोए जे वाले है फिर उसके बाद देखो अठारा होगे ना आर अठारा यस पंदरा पे होगे आपका और ए एक और दो दो नमबर पर हैं तो इसके दो एंसर आप निकाल सकते हैं इसके आपके एंसर निकाल सकते हो क्यों एंसर निकाल सकते हैं तो मेरे भई भाग के वोशन करेंगे पूर से और आपको बताएंगे अंसर चलिए देखेंगे रेट को मैं लिखता हूँ तेरा आर एटी रेट को मैं लिखता हूँ तेरा तो होर्स को मैं कितना लिखूंगा होर्स को मैं कितना लिखूंगा होर्स को मैं कितना लिखूंगा अब देखो, इसको हम तैसे कर पाएंगे, कोई बैलू 13 के बराबरा है, अब आप हमें देखो, R कमान कितना 18, A कमान 1, और T कमान 20, और इनको 3 को जोड़ोगे, तो आप में दिजना होएगा, 18, 19, 19, 39, और नमबर आप लेटर कितने 1, 2, 3, 3, से इसमें क्या लगा दो, भाग ल 5, 5 हो जाएगा, अब यहांपे जोड़ो इनको, 20, और 20 और इनको काउंट टोटल करोगे, तो अठारा, अच्छारा, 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 26 हो जाएगे, और 26, और 20, और 19, नौच्छे, पंदरा के 5, 6, तोटल कितने हैं, 65, और लिटराल नमबर कितने हैं, 1, 2, 3, 4, 5 5 की भाग लगा ंठे, 25, इसका भी एंसर टेरा आएगा, इसका भी एंसर टेरा ही आएगा, कितना एगा, 30, तो इस तरह जे शक्तमू, आपके यह लिटर टू लंबर कि क्यूर्शन गंखनें, और ऐसी कोशन रहते हैं, तो मैं उमिद करता हू, कि आपको ऐसी कोशन समझ में क्लास में लोग मिलेंगे क्लासिक्स में क्या लेकर आ रहा है आपके लिए वर्डस टू वर्डस और और क्या लेकर आ रहा है इसमें कॉमन कोडिंग डिकोडिंग कंधि कामण दिकोडिंग के मरे कोशिण करेंगे और जो बहुत आसान हो कम से कम दो चार दो कोशिश न है अब को समझने वी आएगा तो हम लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को जबूर सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक कीजिए और अपने सभी साथ में सेर कीजिए और अपना ध्यारा के जैनी जभारत